हेलो गाइस, नमस्कार। तो यह है Samsung Galaxy A55 और आज हम करते हैं इसका एक डिटेल और long term review after two month use करने के बाद। वैसे ये फोन मैंने 20 मार्च को बाय किया था और मैंने आपको इसके अनबॉक्सिंग वीडियो भी दी थी। तो आज ये 2 जून लगभग यहाँ पे दो महीने से ऊपर का समय हो चुका है इसको मुझे यूज करते हुए। और ये मेरे पास में आठ जीबी रैम दो सौ छप्पन जीबी वाला वेरियंट जो कि मैंने बाय किया था छत्तीस हजार में। स्टार्टिंग में जो भी इनिशियल ऑफर रहती है या फिर जो बैंक डिस्काउंट रहता है उसको मैंने ऐड करके इससे ऑफलाइन सैमसंग स्टोर से बाय किया था थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज के अंदर। वैसे इसमें आपको तीन वेरिएंट देखने मिलते हैं, आठ जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस, आठ जीबी रैम दो सौ छप्पन और बारह जीबी रैम दो सौ छप्पन जीबी। आप अगर इससे अभी के टाइम पे बाय करते हो आठ जीबी रैम दो सौ छप्पन जीबी वाला वेरिएंट तो इसकी प्राइस अभी कुछ समथिंग दिखा रहा है अमेजन के ऊपर फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज। लेकिन आपके पास में अगर एलिजिबल कार्ड वगैरह होगा तो आपको ये अंडर फोर्टी के इजीली मिल जाता है। लेकिन आप इसे ऑफलाइन बाय करते हो तो ये आपको और भी सस्ते में मिल सकता है, थर्टी सेवन थर्टी एट का तो इजीली मिल जाएगा, because कि ऑफलाइन में आप इसके साथ बार्गेनिंग कर सकते हो। तो ऑफलाइन बाय करो, हो सके तो आप सैमसंग स्टोर से बाय करो तो आपको और ज्यादा यहाँ पे सस्ता पड़ सकता है विथ यहाँ पे बैंक डिस्काउंट के साथ। तो चलिए फिर करते हैं वीडियो को स्टार्ट। और मेरा जो एक्सपीरियंस है पिछले दो महीने में इसको यूज करने का, बिल्कुल आपको सब कुछ मैं क्लियरली एक्सप्लेन करूंगा बिल्कुल डिटेल के साथ में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस फोन के लुक्स, इसके डिजाइन, इसके इन हैंड फील और इसके बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो भाई देखो, बात करते हैं इसके बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो यहाँ पे कुछ भी आपको ऐसे कॉम्प्रोमाइज देखने नहीं मिलता। इस बार सैमसंग ने इसके ऊपर काम किया है, डेफिनेटली ये दिखता भी और फील होता भी है, because कि जब भी आप इसको हाथ में पकड़ते हो तो ये बिल्कुल आपको सॉलिड और स्टर्डी फील होता है, क्योंकि यहाँ पे रियर में है ग्लास बैक जो कि विक्टस प्लस है, जो कि टफेस्ट है। साथ में आपको मिलती है मेटल की फ्रेम, और ये फ्रेम आपको फ्लैट देखने मिलती है जो कि बॉक्सी टाइप की आपको देखने मिल जाएगी। तो भाई देखो यहाँ पे लुक वाइज भी ये दिखने में अच्छी है, because यहाँ पे फ्रेम के ऊपर आपको मिल जाता है ब्रश मेटल फिनिश। साथ ही में राइट साइड में यहाँ पे की आइलैंड, जहाँ पे आपको थोड़ा सा फ्रेम का पार्ट यहाँ पे कर्वी और राउंडेड मिल जाता है, जो कि इसके लुक को और भी ज्यादा इनहेंस कर देता है। इस फोन की इन हैंड फील भी अच्छी है, लेकिन थोड़ा ये फोन थीकर यानी कि मोटा है, थोड़ा हेवियर साइड भी है, यानी कि 213 ग्राम के आसपास है। तो यहाँ पे इन हैंड फील तो अच्छी है, लेकिन जिनको यहाँ पे कॉम्पैक्ट छोटा और हल्का फोन चाहिए तो फिर यहाँ पे ये कैटेगरी में नहीं आता, because कि फोन थोड़ा सा बड़ा है। लेकिन आप इसे जैसे डे बाय डे यूज करोगे तो आप इसके यूज टू हो जाओगे। लेकिन जिसको ओनली ऑन बिल्कुल हल्का पतला बिल्कुल कॉम्पैक्ट और छोटा फोन चाहिए तो फिर वो इसको थोड़ा सा देख समझ के बाय करो, because कि ये फ़ोन इतना कॉम्पैक्ट या फिर इतना हल्का और पतला फ़ोन नहीं है। ये एक स्टर्डी सॉलिड और मजबूत फ़ोन लगता है। यहाँ पे इसका लुक भी आपको डेफिनेटली अच्छा मिलेगा, लेकिन यहाँ पे कॉम्पैक्ट ये फ़ोन नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। तो भाई यहाँ पे डिस्प्ले मिल जाता है 6.6 इंच का एक full H D plus super AMOLED का डिस्प्ले, जो कि आता है 120 हर्ट्ज के साथ में। इसकी पीक ब्राइटनेस है 1000 निट्स की, जो कि इंडोर भी और आउटडोर भी सफिशिएंटली ब्राइट मुझे लगा है। मैंने इसे आउटडोर भी टेस्ट किया था। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है विजन बूस्टर का ऑप्शन, जो कि आपके ब्राइटनेस को आउटडोर में थोड़ा ज़्यादा बूस्ट कर देता है। तो ये फ़ोन आउटडोर में सफिशिएंटली ब्राइट है, लेकिन और थोड़ा ब्राइट अगर होता तो बेटर होता, लेकिन इतना भी आपके लिए सफिशिएंट हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती। ये एक फ्लैट डिस्प्ले है विद पंच होल के साथ में, और यहाँ पे भी गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस आपको मिल जाता है। और ये H D R ten plus content को भी सपोर्ट करता है। आप यूट्यूब में फोर के एच डी आर वीडियोज बिना अटके बिना लैग किए स्ट्रीम कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आती। साथ ही में यहाँ पे नेटफ्लिक्स के ऊपर भी इसमें एच डी आर का सपोर्ट मिल जाता है। तो डिस्प्ले को लेकर के यहाँ पे सब कुछ बातें अच्छी तो है, लेकिन मुझे यहाँ पे थोड़े दो कॉन्स देखने मिले, जो कि पहला कॉन्स ये है कि भाई देखो इसका जो डिस्प्ले है ना वो थोड़ा यहाँ पे फीके कलर यहाँ पे प्रोड्यूस करता है, यानी कि इसके जो कलर है डिस्प्ले के वो इतने विविड और पंचिंग नहीं मिलते। मैंने इसे कंपेयर किया था इनके अदर स्मार्टफोन के साथ में भी, इवन कि इनका एस ट्वेंटी एफ ई जो कि दो साल ओल्ड फोन है, या फिर एम फिफ्टी फाइव जो कि लेटेस्ट वाला है, तो यहाँ पे सभी से मैंने कंपेयर किया तो इसका जो डिस्प्ले है वो थोड़ा आपको फीका लगता है, यानी कि इसके जो कलर्स है वो आपको थोड़े से यहाँ पे डल और यहाँ पे ऐसे वॉश आउट लगते हैं। तो राइट साइड में एस ट्वेंटी एफ ए, लेफ्ट में A55, दोनों का यहाँ पे जो वॉलपेपर है वो बिल्कुल मैंने सेम रखा हुआ है, जो ब्राइटनेस है बिल्कुल आपको यहाँ पे सेम देखने मिल जाती है। तो ये देखिए आप जो भी आइकॉन देखोगे तो ये देखिए आप देखो ये जो डायलर है ये थोड़ा आपको A55 के अंदर फीका देखने मिलता है, जो कलर है एस ट्वेंटी एफ में थोड़ा यहाँ पे डार्कर और विविड है। इवन क्या आप देखो यहाँ पे फेसबुक का जो आइकॉन है एस ट्वेंटी एफ के अंदर, ये देखिए कितना डार्क है कितना विविड है, लेकिन यहाँ पे ये थोड़ा फीका हो चुका है। आप यहाँ पे देखो जो सेटिंग का आइकॉन है ये थोड़ा सा लाइट ग्रे है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा डार्क ग्रे आपको देखने मिलता है। तो कुछ ऐसे आपको फर्क देखने मिलता है। इवन कि आप देखो यहाँ पे जो वॉलपेपर है वो भी यहाँ पे थोड़ा सा डार्क और थोड़ा विविड देखने मिलता है, ये थोड़ा यहाँ पे लाइटर देखने मिलता है। ऐसा ही same issue S twenty four ultra के अंदर भी था, लेकिन अपडेट के बाद में उसके अंदर आपको विविडनेस स्लाइडर का ऑप्शन ऐड हो चुका है, जिससे कि यहाँ पे कलर थोड़े बहुत हद तक बूस्ट हो जाते हैं। ऐसे एक अपडेट आपको देखने मिलेगी बहुत जल्दी A55 के अंदर भी, जहाँ पे आपको अपडेट के बाद में विविडनेस स्लाइडर का ऑप्शन देखने मिल जाएगा। तो यहाँ पे भी ये दिक्कत बहुत जल्दी सॉर्ट आउट हो सकती है। और हाँ, कुछ लोग मुझे ये भी कमेंट्स करते हैं कि भाई इसका जो डिस्प्ले, इसके जो चिन और बेजल्स है वो क्या सच में बहुत बड़े बड़े हैं। तो भाई देखो हाँ, सैमसंग ने इसके अंदर यहाँ पे चिन और बेजल्स को थोड़ा थोड़ा बड़ा तो किया है, लेकिन इतना भी बड़े बड़े नहीं है कि बहुत ही आपको वर्स्ट लगने वाला है। वैसे डिस्प्ले पे बड़ा सा है सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का, तो यहाँ पे थोड़े बहुत चिन और बेजल्स बड़े रहते भी है, तो कोई आपको ऐसी बड़ी दिक्कत देखने नहीं मिलेगी। तो मुझे यहाँ पे स्टार्टिंग में लगा, लेकिन बाद में मैं यूज टू हो चुका हूँ। वैसे यहाँ पे छोटा सा पंच होल मिलता है, आईफोन जैसे नहीं कि बहुत बड़ी नॉच मिलती है, तो भाई ऐसे कुछ बड़ी बात नहीं है, आप इसके इजीली यूज टू हो जाओगे, कोई दिक्कत आपको ऐसे फेस करनी नहीं पड़ती। और हाँ, इसमें आपको इन डिस्प्ले बायोमेट्रिक सेंसर देखने मिलता है, because की ए सीरीज का स्मार्टफोन है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इनएक्यूरेट था, सही से वर्किंग नहीं कर रहा था, बहुत ही स्लो काम कर रहा था। मैंने आपको पहले बताया था इसके पिछले वाले रिव्यू वीडियो के अंदर, लेकिन बाद में एक अपडेट आया जो कि था अप्रैल महीने का, मैंने इसको इसमें इंस्टॉल किया, उसके बाद फिर इसको यूज़ किया तो यहाँ पे सही से बायोमेट्रिक सेंसर अनलॉक हो रहा है, बिल्कुल फास्ट और सही से वर्किंग कर रहा है। अगर आपके पास भी ये स्मार्टफोन है और यहाँ पे दिक्कत आती है अपडेट के बाद भी, तो आपको नए से रजिस्टर कर लेना है। बस एक बात ध्यान में रखना है कि अगर आपके फोन के ऊपर टफन ग्लास है तो ये बिल्कुल सही से रजिस्टर नहीं करेगा। ऐसे में आपको जाना है डिस्प्ले के अंदर, वहाँ पे आपको देखने मिलेगा टच सेंसिटिविटी का ऑप्शन, आपको उसको ऑन करने के बाद में फिर करना है अपने थंब को रजिस्टर, आपको सभी एंगल से उसको रजिस्टर करना है, फिर उसके बाद में सही से अनलॉक होगा बिल्कुल सही तरीके से। तो डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे कोई भी आपको ऐसे दिक्कत फेस करनी नहीं पड़ती है, टच रिस्पॉन्स आपको सही से मिल जाता है। यहाँ पे कोई भी ग्रीन लाइन वगैरह का आपको इशू अब तक इस सीरीज के अंदर देखने नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे डिस्प्ले तो सही है, लेकिन बस वही दिक्कत है कि इसका जो कलर है वो थोड़ा फीका है, थोड़ा वॉश आउट लगता है, वो शायद से अभी एक अपडेट आएगी उसके बाद में ये दिक्कत फिक्स हो सकती है। तो बस यही मुझे दिक्कत लगी, बाकी तो यहाँ पे डिस्प्ले क्वालिटी आपको डेफिनेटली अच्छी देखने मिलती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके बैटरी के बारे में, इसके एस ओ टी यानी कि इसके स्क्रीन ऑन टाइम के बारे में कितना भी बैकअप देता है। तो भी देखो इसमें आपको मिलती है बड़ी सी बैटरी पाँच हज़ार एम एच के और ये फ़ोन सपोर्ट करता है पंद्रह वाट और पच्चीस वाट चार्जिंग को। बॉक्स में आपको चार्जर नहीं मिलता जो कि आपको अलग से बाय करना पड़ेगा। और बात हम करें चार्जिंग स्पीड की, तो मैंने इसे चार्ज किया पंद्रह वाट से भी पच्चीस वाट से भी, जीरो से लेकर हंड्रेड परसेंट तक के। तो पंद्रह वाट से टाइमिंग लगता है लगभग एक घंटा पचास से पचपन मिनट का, यानी कि लगभग दो घंटे का समय लग जाता है पंद्रह वाट से। लेकिन आप अगर इसे पच्चीस वाट से चार्ज करते हो तो टाइमिंग लगता है एक घंटा बीस से पच्चीस मिनट का। ओके, यानी कि लगभग डेढ़ घंटे का समय आपको लग जाएगा जीरो से लेके हंड्रेड परसेंट तक के। और बात करें एस ओ टी की, यानी कि स्क्रीन ऑन टाइम की, यानी कि इसके बैटरी बैकअप की, तो वो डेफिनेटली मुझे अच्छा मिल रहा है, मैं इसे सेटिस्फाइड हूँ। जनरली मैं सैमसंग स्मार्टफोन के बैटरी बैकअप से इतना खुश या फिर हैप्पी नहीं रहता, लेकिन इसने मुझे सेटिस्फाइड किया because कि ये लगभग साढ़े छः से लेकर साढ़े सात घंटे के बीच का एस ओ टी मुझे निकाल के दे रहा है। नॉर्मल से मिड मॉडरेट या फिर इवन की हेवी टास्क में भी अच्छी बैकअप मुझे निकाल के दे देता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस के बारे में। तो भाई देखो, मैं इसको लगभग दो महीने से ऊपर का समय हो चुका है इसको यूज़ करो। मैंने इसमें सभी तरीके से टास्क किए, हेवी टास्क किए, नॉर्मल टास्क किए, मीडियम टास्क किए, मॉडरेट टास्क किए, इवन गेमिंग भी हेवी तरीके से करके देखी है। तो ये कैसे परफॉर्म करता है आपको सब कुछ क्लियरली अभी एक्सप्लेन कर देता हूँ। Because कि यहाँ पे मिलता है एक्सिनोस का चिपसेट, इसके ऊपर लोगों को ट्रस्ट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इनके जो चिपसेट होते हैं एक्सिनोस के, उसमें आपको बहुत सारे इश्यूज देखने मिलते हैं, थर्मल के इश्यूज देखने मिलते हैं, यानी कि फ़ोन बहुत जल्दी गर्म होता है, बैटरी जल्दी जल्दी ड्रेन हो जाती है, यानी कि दिक्कत का बहुत ज़्यादा यहाँ पे कनेक्शन रहता है इसके चिपसेट के साथ में, तो लोग इसके ऊपर ट्रस्ट नहीं करते। लेकिन यहाँ पे अगेन सैमसंग ने दिया है इसके अंदर एक्सिनोस चौदह सौ अस्सी का chipset with A M D G P U के साथ में, ये फोर नैनोमीटर वाला चिपसेट है। तो भाई ये कैसे परफॉर्म करता है आपको सब कुछ बातें क्लियर अभी एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो भाई देखो, सबसे पहली बात क्लियर बोलूँगा, सच बोलूँगा, तो भाई ये जो चिपसेट है ना ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है अभी पहले चिपसेट के मुकाबले में। इनका जो तेरह सौ अस्सी था, बारह सौ अस्सी था, उससे भी बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है। इवन कि इसमें आपको थर्मल इश्यूज बहुत ही कम से कम देखने मिलते हैं, यानी कि ये फ़ोन ज़्यादा गर्म नहीं होता, हल्का फुल्का तो गर्म होगा। तो अगर आप थोड़ा बहुत हेवी टास्क कर लेते हो, गर्मियों का मौसम है, तो भी देखो यहाँ पे मेटल की फ्रेम है, ग्लास बैक है, तो आपको यहाँ पे वार्म फील हो सकता है। लेकिन आप जब इसको चेक करोगे तो भाई ये लगभग आपको थर्टी सेवन, थर्टी एट या फिर फोर्टी से लेके नीचे ही रहेगा, यानी कि ज़्यादा गर्म नहीं होता। अगर आप यहाँ पे थोड़ा हेवी टास्क कर लेते हो तो फिर आपको यहाँ पे थोड़ा बहुत हीटिंग का इशू देखने मिल सकता है, लेकिन ये ओवर हीट नहीं होता। जैसे कि यहाँ पे एस ट्वेंटी वन एफ ई होता है या फिर ट्वेंटी थ्री एफ ई होता है, तो उनमें हीटिंग बहुत ज़्यादा जाती है, forty six, forty seven, forty eight, fifty तक की जाती है, लेकिन ये इतना ओवर हीट नहीं होता, ये बिल्कुल यहाँ पे स्टेबल रहता है। तो यहाँ पे चिपसेट सही काम कर रहा है, यहाँ पे आपको थर्मल के इश्यूज बहुत ही कम से कम देखने मिल जाते हैं। साथ ही में चिपसेट भी एफिशिएंट है, यहाँ पे ऑप्टिमाइज भी सही से किया हुआ है, तो यहाँ पे आपको बैटरी एफिशिएंसी भी अच्छी देखने मिल जाती है, यानी कि ये बैटरी बैकअप भी आपको अच्छा दे देता है। लेकिन बात हम करें गेमिंग की, तो भाई देखो यहाँ पे मामला क्या है कि चिपसेट अच्छा तो है, बेटर ऑप्टिमाइज भी है, लेकिन आप अगर थोड़ा नॉर्मली गेमिंग करते हो, यानी कि बहुत ज़्यादा प्रो गेमर नहीं हो, मीडियम गेमिंग करते हो आधा एक घंटे के लिए कुछ यहाँ पे मीडियम सेटिंग के ऊपर, तो यहाँ पे मीडियम मॉडरेट गेमिंग आप इजीली कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। लेकिन आप अगर थोड़े से हेवी बंदे हो, यानी कि थोड़ा हेवी गेमिंग करना चाहते हो, थोड़ा सा यहाँ पे प्रो गेमर हो, तो फिर देखो तो फिर आपको वैसे परफॉर्मेंस नहीं मिलने वाली। फिर आपको इसके लिए बाय करना पड़ेगा पोको एफ सिक्स वगैरह, जो कि एट एस जेन थ्री के साथ में आता है, या फिर जी टी सिक्सटी वगैरह से बहुत से स्मार्टफोन है जो कि यहाँ पे और ज़्यादा बेटर ऑप्टिमाइज रहते हैं गेमिंग के लिए, जिनमें आपको चिपसेट इससे ज़्यादा पावरफुल देखने मिलता है। तो अगर बहुत ही कमाल की गेमिंग करनी हो तो फिर ये उतना बेटर नहीं रहेगा। ठीक ठाक मीडियम मॉडरेट गेमिंग करनी हो, कुछ थोड़ी देर के लिए टाइम पास वगैरह करना हो, तो फिर आप इसमें इजीली गेमिंग अच्छी कर सकते हो। तो कुल मिला के बात करें इसके परफॉर्मेंस के बारे में, तो आप थोड़ा गेमिंग को साइड में रख दे, तो आप जो भी यहाँ पे डेली एक्टिविटी करते हो, आप जो भी डेली टास्क करते हो, तो ये फोन आपके बिल्कुल सभी टास्क ईजिली हैंडल कर लेगा। इवन कि आपकी जो थोड़े बहुत हेवी टास्क है, जैसे कि वीडियो एडिटिंग करना वगैरह, वो भी आपको इसमें ईजिली हैंडल हो जाती है। तो कोई आपको ऐसी दिक्कत देखने नहीं मिलती। मैं इसको दो महीने से ऊपर हो चुके यूज़ कर रहा हूँ, तो ये फ़ोन बिल्कुल सुपर स्मूथ चलता है। बहुत ही कम से कम मुझे यहाँ पे जिटर्स देखने मिलते हैं, जैसे कि इनका जो A53 था, A54 था, उसमें था Exynos 1280 जो कि 1380 भी था, तो वो चिपसेट इतने बेटर ऑप्टिमाइज भी नहीं थे और बहुत ही वर्स्ट चिपसेट थे। कुछ समय के बाद में यहाँ पे स्लो हो जा रहे थे। वैसे आपको इसमें दिक्कत देखने नहीं मिलती। मैंने इसमें बहुत सारा डाटा भी डाल के रखा हुआ है, लेकिन फ़ोन यहाँ पे हैंग लैग नहीं करता। यहाँ पे जिटर बहुत ही कम से कम होता है, तो यहाँ पे स्मूथ आपको एक्सपीरियंस दे देगा। यहाँ पे इसका जो परफॉर्मेंस है आपको डेफिनेटली अच्छा मिल जाता है इस बजट के अंदर, यानी कि आपको निराश तो नहीं करेगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कैमरास की। तो यहाँ पे ट्रिपल कैमरा का सेटअप है, पचास का मेन कैमरा विद ओआईएस के साथ में, बारह का अल्ट्रा वाइड और पाँच का माइक्रो कैमरा। यहाँ पे आपको टेलीफोटो लेंस नहीं मिलता। बजट यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड का है, यहाँ पे टेलीफोटो लेंस होना चाहिए था तो अच्छी बात होती है, लेकिन यहाँ पे नहीं दिया। लेकिन यहाँ पे आपको एक माइक्रो लेंस मिल जाती है पाँच एमबी की, जो कि ठीक ठीक है, जो कि यहाँ पे इतना कुछ काम में नहीं आती। सेल्फी कैमरा आपको मिलता है थर्टी टू एमबी का। अगर हम बात करें यहाँ पे फोर के रिकॉर्डिंग की, तो भी देखो यहाँ पे आप इसके साथ में फोर के थर्टी एफ तक के रिकॉर्डिंग कर सकते हो फ्रंट और रियर के अंदर। आप इसके साथ में फोर के सिक्सटी एफ तक के रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। और बात करें कैमरा फीचर्स की, तो भी देखो pro video mode, pro photo mode, night, food, panorama, micro, super slow, slow motion, hyper lapse, dual recording और सिंगल टेक जैसे आपको बहुत सारे फीचर्स देखने मिल जाते हैं।
ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है A55 के फ्रंट कैमरा से full H D sixty F P पे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कैसे आपको क्वालिटी देखने मिल रही है। इसी के माइक से आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है। आप यहाँ पे माइक का भी क्वालिटी समझ सकते हो। सामने मेरे बिल्कुल धूप है, बिल्कुल फ्रंट के अंदर। तो यहाँ पे देखो कैसे ये मैनेज करता है लाइटिंग वगैरह को, एक्सपोजर को, और कैसे आपको डिटेल्स वगैरह देखने मिलती है। अभी हम अगेंस्ट the सन जाते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरह से आपको क्वालिटी देखने मिल रही है। तो यहाँ पे खुद से आप जज कर सकते हो। थोड़ा मैं भाग लेता हूँ, एक स्टेबल आता है नहीं वीडियो।
तो स्टेबल तो लग रही है, लेकिन आप खुद सजेस्ट कर लेना। तो ये सेल्फी का full H D sixty F का रिकॉर्डिंग है। तो अब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है इसके रियर कैमरा से full H D sixty F के ऊपर। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि कैसे यहाँ पे ये सही से लाइटिंग एडजस्ट कर रहा है, क्योंकि सामने बिल्कुल धूप है। और यहाँ पे क्वालिटी कैसे आपको देखने मिलती है, डिटेल्स वगैरह कैसे आप यहाँ पे जज कर सकते हो। अभी हम यहाँ पे थोड़ा चेक करते हैं कि कितना स्टेबल वीडियो आता है। तो थोड़ा रन करो भाई साहब, इधर थोड़ा, ओके। तो यहाँ पे हम
तो आपने अभी सैंपल देख लिए, तो आउटपुट इसका बिल्कुल आपको डिसेंट देखने मिलता है। यहाँ पे रियर कैमरा हो, फ्रंट कैमरा हो, डे में हो, नाइट में हो, ठीक ठीक यहाँ पे फोटो क्लिक कर लेता है। ज़्यादा फोटो को यानी कि इमेज को ज़्यादा ओवर बूस्ट या फिर बहुत ज़्यादा सैचुरेट नहीं करता, यहाँ पे रखता है बिल्कुल नेचुरल साइड में, तो यहाँ पे फोटो ठीक ठाक आ जाती है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन देखो भाई कि अगर आप इसको 40 के बजट में लेना चाहते हो तो कैमरा ठीक मिलेगा, यानी कि डिसेंट मिलेगा, लेकिन प्रो ग्रेड आपको कैमरा यहाँ पे देखने नहीं मिलेगा। क्लियर बात बोल रहा हूँ। अब अगर आपको थोड़ा बेटर कैमरा चाहिए तो भी क्या करना है, आपको यहाँ पे स्विच करना पड़ेगा एस ट्वेंटी थ्री एफ या फिर एस ट्वेंटी वन एफ के ऊपर, जो कि अभी के टाइम पे इससे भी कम बजट में ये फोन आपको देखने मिल जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करें इसके हैप्टिक्स, आईपी रेटिंग और स्टीरियो स्पीकर क्वालिटी के बारे में, तो यहाँ पे तीनों में ये बिल्कुल प्रो काम करता है। मेनली हम बात करें सबसे पहले I P sixty seven rating के बारे में, यानी कि लगभग एक मीटर फ्रेश वाटर यानी कि एक मीटर डेप्थ पानी में लगभग तीस मीटर के सर्वाइव कर सकता है इनके टेस्टिंग के अकॉर्डिंग। लेकिन आपको इसको जानबूझ के पानी में नहीं डालना है। वैसे मैं इसको टेस्टिंग करने के लिए बहुत बार पानी में डाल चुका हूँ, लेकिन ये बिल्कुल सही से काम करता है, यानी कि आईपी रेटिंग यहाँ पे सही से काम कर रही है। लेकिन आप अगर जानबूझ के डालते हो और गलती से पानी अगर अंदर जाता है तो फिर ये अंडर वारंटी भी कवर नहीं होता, आपको अलग से पैसे पे करना पड़ते हैं अगर कोई पार्ट यहाँ पे खराब होता है पानी के वजह से तो। ओके, और नेक्स्ट टाइम बात करें इसके हैप्टिक्स के बारे में, तो भी देखो आपको यहाँ पे हैप्टिक्स बहुत ही कड़क देखने मिलते हैं, यानी कि बिल्कुल सॉलिड। इवन कि मैंने इसे कंपेयर भी किया था एस ट्वेंटी वन एफ के साथ में, जो कि ट्रिपल एट वाला वेरिएंट है, तो यहाँ पे मुझे इसके हैप्टिक्स यानी कि ए फिफ्टी फाइव के हैप्टिक्स मुझे बहुत ज़्यादा बेटर लगे। और नेक्स्ट टाइम बात करें इसके स्पीकर के बारे में, तो भाई देखो मैंने इसको जितना भी यूज़ किया तो भाई यहाँ पे आपको दो स्पीकर मिलते हैं विद डॉल्बी एटमॉस के साथ में। तो यहाँ पे ये स्पीकर सफिशिएंटली लाउड है, क्लियर भी है। आपको इसके साथ में थोड़ा हल्का सा बेसी फील भी इस बार ऐड किया गया है, यानी कि यहाँ पे साउंड क्वालिटी आपको डेफिनेटली अच्छी और रिच फील होती है। तो आप जब भी कोई गेमिंग करोगे, वीडियो वॉच करोगे या फिर मूवीज़ वगैरह देखोगे तो आपको जो एक्सपीरियंस है साउंड का तो वो डेफिनेटली आपको बेटर मिलने वाला है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके यूआई और ओएस के बारे में, तो ये फ़ोन अभी रन कर रहा है currently one UI six point one latest update के साथ में, लेकिन इसमें आपको एआई के फीचर्स देखने नहीं मिलते। बहुत सारे लोग पूछते हैं तो मैं आपको बता दिया क्लियरली कि यहाँ पे आपको एआई के फीचर्स देखने नहीं मिलते और आगे भी शायद से नहीं आने वाले। ये फ़ोन अभी रन कर रहा है एंड्रॉयड फोर्टीन के साथ में आउट ऑफ the box, और ये इसका स्टार्टिंग वाला ही अपडेट है, यानी कि इसके बाद में आपको चार अपडेट देखने मिलेगी। ये फ़ोन सपोर्ट करता है चार साल के मेजर ओएस अपडेट को और पाँच साल तक के सिक्योरिटी पैच अपडेट को, यानी कि एंड्रॉयड पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह तक के आपको इसमें डेफिनेटली अपडेट देखने मिल जाएगी। और ये ए सीरीज का स्मार्टफोन है तो यहाँ पे आपको कंप्लीट वन यूआई देखने मिलती है, यहाँ पे कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ देखने नहीं मिलता। इसका मतलब कि आपको यहाँ पे कंप्लीट नॉक्स सिक्योरिटी देखने मिल जाती है विथ नॉक्स सिक्योरिटी के फीचर्स के साथ में, यानी कि सिक्योर फोल्डर भी आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है विथ एनएफसी के साथ में भी, यानी कि आप यहाँ पे सैमसंग पे का भी यूज कर सकते हो। साथ ही में इसमें आपको कंप्लीट गुड लॉक का सपोर्ट मिल जाता है। और साथ ही में कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स जैसे कि यहाँ पे साइलेंट कॉल रिकॉर्डिंग आपको यहाँ पे देखने मिलती है, बिकॉज कि आपको यहाँ पे सैमसंग डायलर देखने मिल जाता है। यहाँ पे आपको वॉइस फोकस भी देखने मिलता है। और इसमें वन you आई 6.1 चल रहा है तो आपको बैटरी के अंदर बहुत सारे नए फीचर्स मिलते हैं चार्जिंग करने के लिए, जैसे कि बेसिक, अडेप्टिव या फिर मैक्सिमम वगैरह। तो ये मोड आपको बेटर चार्जिंग करने में मदद करते हैं ताकि आपकी जो बैटरी लाइफ है वो लंबे समय तक के सही रह पाए। तो वन यू आई का जो एक्सपीरियंस है 6.1 के साथ में बिल्कुल क्लीन है, स्मूथ है, कोई एड्स नहीं है। हाँ, हल्के फुल्के आपको ब्लोटवेयर देखने मिल जाते हैं, लेकिन आप इसको इजीली अनइंस्टॉल कर सकते हो। इसमें आपको एक एप्लीकेशन देखने मिलता है जो कि ऐप क्लाउड करके, तो यहाँ पे बहुत सारे ऐप को बाद में पुश करता है। तो बस आपको यहाँ पे क्या करना है, सेटिंग में जाकर के, ऐप्स में जाकर के उसको यहाँ पे डिसेबल करना है। तो बाद में आपको यहाँ पे बार बार ऐसे ऐप्स या फिर एड्स वगैरह या फिर जो भी रिकमेंडेशन है वो दिखाई नहीं देंगे। तो क्लीन एक्सपीरियंस है यूआई के साथ में, और लगभग यहाँ पे 99% एप्लीकेशन 120 हर्ट्ज के ऊपर रन करते हैं, तो आपको स्मूथनेस भी बेटर मिल जाती है 120 हर्ट्ज के साथ में। और हाँ, मैंने एक बात ये भी देखी कि भाई इसमें आपको बहुत ही कम से कम लैग और जिटर्स देखने मिलते हैं, बिल्कुल ना के बराबर। तो यहाँ पे यूआई का जो एक्सपीरियंस है बहुत ही फास्ट है और बिल्कुल स्मूथ है। तो लगभग सभी कुछ पॉइंट्स मैंने कवर कर दिए, लेकिन आखिर में बचा हुआ है नेटवर्क और कनेक्टिविटी का पॉइंट, जो कि बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं कि भाई इसको भी कवर किया करो क्योंकि ये भी ज़रूरी होता है। तो इसमें आपको देखने मिलते हैं लगभग 12 से 13 फाइव जी के बैंड, और यहाँ पे मिलता है आपको ब्लूटूथ 5.3 और वाईफाई 6 का सपोर्ट। ये फोन ड्यूअल फोर जी वोल्टी और ड्यूअल फाइव जी वोल्टी को भी सपोर्ट करता है। साथ में यहाँ पे फोर जी प्लस का भी सपोर्ट मिल जाता है, लेकिन फाइव जी प्लस का यहाँ पे सपोर्ट नहीं मिलता। और यहाँ पे आपको वी ओ एन आर का भी ऑप्शन देखने मिल जाता है। फाइव जी स्पीड की बात हम करें तो भाई देखो, मैंने इसमें बहुत बार फाइव जी का टेस्ट भी किया हुआ है, मैंने इसको यूज़ भी किया है फाइव जी के ऊपर भी। तो यहाँ पे फाइव जी का स्पीड इंडोर भी आउटडोर भी सफिशिएंट मिलता है, कोई भी आपको ऐसे दिक्कत देखने नहीं मिलती। और ये डिपेंड भी करता है आपके एरिया के ऊपर कि भाई आपके एरिया में फाइव जी कैसे चल रहा है, कैसे आपको वहाँ पे नेटवर्क मिल रहा है। तो फाइव जी का स्पीड मेरे एरिया में सही मिलता है, एयरटेल के साथ भी और जियो के साथ भी। और हाँ, मुझे इसके साथ में स्टार्टिंग में थोड़ी दिक्कत फेस हुई थी नेटवर्क को लेकर के कि भाई यहाँ पे फाइव जी की सिग्नल जल्दी पकड़ नहीं रहा था, लेकिन बाद में जब अपडेट आया तो अभी यहाँ पे सही से फाइव जी की सिग्नल जल्दी पकड़ता भी है, और अगर फोर जी के ऊपर शिफ्ट होता भी है तो स्विच यहाँ पे फाइव जी के ऊपर जल्दी जल्दी हो जाता है, कोई दिक्कत अभी आपको देखने नहीं मिलती। और मैंने इसके साथ बहुत सारी कॉलिंग की, इनकमिंग कॉल रिसीव भी की है, तो भाई देखो कॉल क्वालिटी में कोई भी आपको ऐसी दिक्कत देखने नहीं मिलती, कोई कॉल ड्रॉप का इश्यू वगैरह यहाँ पे ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती। नेटवर्क क्वालिटी भी आपको यहाँ पे फ्लक्चुएट करते हुए नजर नहीं आती, यहाँ पे स्टेबल है। और हाँ, इसकी जो ईयरपीस की जो क्वालिटी है ना वो आपको बहुत ही अच्छी मिल जाती है, आपको यहाँ पे क्लियर वॉइस सामने वाले की सुनाई दे देती है, और आपको यहाँ पे वॉइस फोकस भी देखने मिलता है, तो यहाँ पे नॉइस भी अच्छी खासी है रिमूव कर देता है। तो नेटवर्क क्वालिटी से मुझे अब तक कोई भी ऐसे शिकायत देखने नहीं मिली, लगभग मैं इसे 2 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे नेटवर्क का जो यहाँ पे सेक्शन है बिल्कुल फाइन और अच्छा काम कर रहा है। तो A55 को लेकर के जो कुछ मेरा एक्सपीरियंस था इसको यूज़ करने का पिछले दो से ढाई महीनों के अंदर, तो मैंने आपको सब कुछ इस वीडियो में बिल्कुल डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है, बिल्कुल सच्चाई के साथ में। तो फिर बात आती है फाइनल निष्कर्ष की कि क्या ये फ़ोन खरीदने लायक भी है या फिर नहीं 40 के बजट के अंदर, क्योंकि इस बजट में आपको मार्केट में बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल है, इवन कि आपको एट जेन टू तक भी इस बजट में देखने मिल जाता है। तो क्लियर बात तो यह है कि जिनका बजट 35 से 40 के आसपास है और जो ज़्यादा गेमिंग नहीं करते, यानी कि गेमिंग को प्रायोरिटी नहीं देते, लेकिन अदर जो टास्क है उनके बिल्कुल सही तरीके से हो जाए, जिनको एक सैमसंग का स्मार्टफोन चाहिए, एक बैलेंस स्मार्टफोन चाहिए जिसमें आपको बैटरी बैकअप भी अच्छा मिले और बाकी सब कुछ बातें अच्छी हो, यानी कि यहाँ पे हीटिंग इशू कम से कम देखने मिले और चिपसेट भी यहाँ पे सही परफॉर्म करे। बाकी यहाँ पे I P sixty seven की रेटिंग है, स्पीकर क्वालिटी आपको अच्छी मिल जाती है, हैप्टिक्स भी यहाँ पे इंप्रूव हो चुके हैं और बिल्ड क्वालिटी भी आपको इस बार डेफिनेटली अच्छी मिल जाती है। साथ में वन you का एक्सपीरियंस भी आपको अच्छा मिल जाता है विद चार साल के अपडेट के साथ में, डिसेंट कैमरा सेटअप भी है। तो इस बार आपको यहाँ पे डेफिनेटली ये फोन खरीदना है तो आप इसको चेकआउट कर सकते हो। मेरी ओर से ये फोन डेफिनेटली रिकमेंडेड है 35 से 40,000 के बजट में। लेकिन अगर आपको सैमसंग का स्मार्टफोन नहीं चाहिए और आप अगर कोई और स्मार्टफोन चेकआउट करना चाहते हो तो फिर आप चेकआउट कर सकते हो, ओके। और हाँ, इसमें सब कुछ तो अच्छा है, लेकिन अगर आप कैमरा बहुत ज़्यादा प्रो ग्रेड का चाहते हो तो फिर आपको डेफिनेटली चेकआउट करना पड़ेगा Samsung S twenty one F E या फिर ट्वेंटी थ्री एफ ई, जिनका कैमरा बेटर है, लेकिन यहाँ पे आपको हीटिंग इश्यूज और बैटरी रेटिंग के इश्यूज देखने मिलते हैं। तो ये कुछ बातें रहती है, तो हर एक फ़ोन परफेक्ट नहीं होता, बस आपको अपनी प्रायोरिटी के हिसाब से चेकआउट करना पड़ता है। बस इतना आज के वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। बाय बाय दोस्तों।